बोकारो के साथ साथ पूरा jharkhand जानता है कि बोकारो एक औद्योगिक क्षेत्र है, यानी उद्योग की यहाँ स्थापना हुई है 40 साल पहले, 50 साल पहले, 30 साल पहले। तो उद्योग को स्थापित करने के लिए 5 तत्व होते हैं। उसमें पहला तत्व होता है जमीन, यानी अगर उस उद्योग से किसी को फायदा मिलना चाहिए तो पहला तो कम से कम उस व्यक्ति को मिलना चाहिए जिसका पहला तत्व यानी जमीन का दान करता है, जिसने जमीन का चाहे आप खरीदे हो जैसे भी तरीके से लिए हो, क्योंकि उसने जमीन दिया है तभी आपका उद्योग बसा है। पांचवें तत्व में सबसे महत्वपूर्ण तत्व आपका जमीन है, क्योंकि आप हवा में, पेड़ों के ऊपर, पहाड़ों पर उद्योग की स्थापना नहीं कर सकते हैं। तो जब यहाँ के लोगों का जमीन लिया गया, जाहिर सी बात है आज भी जो चंदन क्यारी का बेल्ट है, यानी जो सुदूरवर्ती ग्रामीण क्षेत्र है, वहाँ की सड़कों की स्थिति, गाँवों की देख के आप जान सकते हैं कि ये गरीबी क्षेत्र है। यानी जब जमीन लेने की बात कही जाने लगी और उनको ये वादा किया जाने लगा कि आप इस जमीन के बदले आपको एक अच्छी 10,000, 12,000, 15,000 की नौकरी देंगे, तो लोगों को लगा कि 10,000 रुपया बहुत मायने है। आज तो लाख रुपया का मूल्य नहीं है, उस समय 10,000, 5,000 का बहुत मायने था। तो चूंकि हम लोग बहुत साधारण जीवन जीते थे, वही फटी धोती, फटा कपड़ा, साधारण सा भोजन, हालांकि वो खुशहाल जीवन था, लेकिन चूंकि हमको लगा कि अब मॉडर्निटी का सामना होगा, यानी 10,000 रुपये मायने हैं, तो लोगों ने बिना सोचे समझे, भविष्य को ना देखे, जमीनों को उन्होंने दे दिया कि चलो ये बड़ी कंपनी है, एशिया की नामी कंपनी है, ये हमारे गांव में स्थापित होगी तो हमारे दुख को हरने का काम करेगी, हमारे दुख दर्द को, हमारी पीड़ा को हरने का काम करेगी। उस कंपनी को भूमि देकर भूमिहीन हो गए हैं, उनको उनकी योग्यता के आधार पर नियोजन में अवसर मिलना चाहिए, उनको एक अच्छी मुआवजा मिलनी चाहिए। और उनका जो क्षेत्र है, जहाँ एक विस्थापित क्षेत्र बनता है, वहाँ बिजली, पानी, शिक्षा, स्वास्थ्य, सड़क, खेल का मैदान इत्यादि की सुलभ व्यवस्था होनी चाहिए। और इन्हीं मुद्दों के साथ पूरे भारत में, पूरे विश्व में तमाम कंपनियां अपने आप को स्थापित करती है। लेकिन जब jharkhand का विषय आता है तो पता नहीं इनका नजरिया क्यों बदल जाता है, क्योंकि इन्हें लगता है कि jharkhand के लोग आदिवासी, जंगली लोग, जंगलों में रहने वाले, पहाड़ों में रहने वाले, ये इंसान नहीं, ये तो पशु हैं, इसीलिए इनके साथ हमेशा दुर्व्यवहार किया जाता है। हमारे बहुत सारे साथी हैं जिनके साथ हमारी महाराष्ट्र की खनन नीति पर चर्चा होती है, मध्य प्रदेश के सिंगरौली में जो कोयला खनन की जाती है उस नीति पर चर्चा होती है कि वहाँ किस प्रकार खनन होता है, वहाँ किस प्रकार विस्थापन होता है, वहाँ पर किस प्रकार कंपनी का स्थापना होता है। बड़ा अच्छा वहाँ निर्णय है, बड़ा अच्छा नियम है। जमीन अधिग्रहण बाद में किया जाता है, पहले उसको मकान अलॉटमेंट किया जाता है, चाहे जो जितना डिसमिल मिले। पहले एक सर्वे होता है, एक टीम बनती है, फिर देखता है कि नहीं फलाना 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 का जमीन जाएगा तो उसको जगह अलग जगह में बसाकर उनको घर बनाया जाता है, फिर उनके घरों को उजाड़ा जाता है, जमीन को अधिग्रहण किया जाता है, या तो वहाँ कोयला खोला जाता है, या तो फिर जमीन में कोई स्थापना किया जाता है कंपनी फैक्ट्री का। लेकिन जब jharkhand हम लोग आते हैं तो यहाँ प्रशासन का सहयोग, डीसी को पैसा मिल गया, एसपी को पैसा मिल गया, दरोगा को पैसा मिल गया, नेताजी को पैसा मिल गया, दो चार को गुंडा दबंग है उनको पैसा मिल गया, और प्रशासन की एक गाड़ी लाठी दन से पहुंच गई। जितनी पब्लिक उतनी संख्या में पुलिस, और मार के पीट के आंदोलन स्थल से भी हटा दिया जाता है।
आज माने हजारों केसेस ऐसे हैं जो पेंडिंग पड़े हैं, जो 1950, 60, 70 से पेंडिंग है कि भाई कोर्ट का दरवाजा खटखटा रहा है कि हमारी नौकरी हो जाए। तो ये बहुत बुरी अवस्था में jharkhand के लोग हैं। और तो jharkhand के लोगों को एक बार आंदोलन ऐसा करना होगा, ऐसा करना होगा जिससे मुझे लगता है जान माल की भी क्षति होगी, लेकिन कुल मिलाकर उन्हें आने वाले भविष्य को सुरक्षा मिल सकता है।
धरना प्रदर्शन करना शांतिपूर्ण तरीके से संवैधानिक अधिकार है, तो फिर कई ऐसे जगहों से वहाँ के धरना स्थल से पुलिस द्वारा उठाया क्यों जाता है?
देखिए, भारत देश हम मानते हैं, हम संविधान निर्माताओं, चाहे डॉक्टर अंबेडकर के साथ साथ जितने भी लोगों ने संविधान निर्माण में भूमिका निभाई, उनको आपके चैनल के माध्यम से नमन करते हैं, सत सत वंदन करते हैं, मानते हैं भारत के संविधान को। लेकिन सच्चाई और कटु बात यह भी है कि आज संविधान उन्हीं का है जिनके हाथों में सत्ता की शक्ति है, जिनके हाथों में बहुत सारा पैसा है, उन्हीं के हाथों में संविधान के पन्ने हैं। वो जब चाहे संविधान के पन्ने में संशोधन कर सकते हैं, जब चाहे संविधान के पन्नों में नए शब्दावली का गठन कर सकते हैं। वही है भारत का संविधान है। बिल्कुल जिस दरोगा का, जिस एसपी डीएसपी के हाथों में, जिस कलेक्टर के हाथों में, जिस नेताजी के हाथों में संविधान की सुरक्षा का दायित्व था, आज वे लोग कंपनियों की दलाली कर रहे हैं, कंपनियों से खूब पैसा ले रहे हैं और अपना मुंह बंद करके बैठे हैं। निर्दोष ग्रामीणों पर जबरन लाठियां चला रहे हैं। अभी तो दिखा रहे थे 8 एकड़ जमीन जबरन ले रहा है। यार गजब हाल है, 8 एकड़ जमीन समझ रहे हैं, एक राजा का महल खड़ा हो जाएगा उतना जमीन है, गरीब आदमी से आप मारपीट कर ले रहे हैं। और माने डीसी चुप, एसडीओ चुप, बीडीओ सीओ तो वो बात ही नहीं करेंगे। इस कंडीशन में हमारा राज्य है। तो इसीलिए हम चाहेंगे लोगों से, ऐसे तो मर रहे हैं, एक बार संवैधानिक तरीके से आंदोलन कीजिए, और नहीं होता है तो एक बार डू और डाई का सिचुएशन तैयार कीजिए। या तो वे लोग रहें या तो हम रहें, या तो वो बेईमान चोर उचक्के लोग रहें या तो हम लोग शांति से रहें। अगर हमें शांति से रहना है तो उन बेईमानों को या तो नियंत्रण में रखना होगा या तो हमारी माटी से बाहर करना होगा, नहीं तो हम शांत नहीं रह सकते।
नियोजन नीति को लेकर के छात्रों द्वारा मुख्यमंत्री आवास घेराव का जो कार्यक्रम रखा गया था, फिर आश्वासन के बाद जो है उसको कैंसिल कर दिया जाता है। और जब वापस जब विधानसभा घेराव करने के लिए पहुंचते हैं तो वहाँ पर कई जो है लाठियां चार्ज होती है और छात्रों के ऊपर जो है एफआईआर भी दर्ज होता है। साथ ही जो सड़क जाम जो वगैरह किए हुए थे आपको छुड़ाने को लेकर के हो, चाहे 60-40 नीति का विरोध में, उन सब पर जो है काफी सारे लोगों पर एफआईआर वगैरह हो रहा है।
देखिए, बड़ा दुर्भाग्य विषय है, छात्र अपने प्रोटेस्ट के लिए स्वतंत्र हैं। और देखिए, सबसे पहला बात, यदि आपको लगता है कि छात्रों का प्रोटेस्ट अगर रास्ते से हटा है तो उसके लिए आप कारणों को जांचिए, किन कारणों से हटा है, और यदि उन कारणों में सरकार, सत्ता और प्रशासन का दोष है तो फिर आप छात्रों पर फर्जी केस नहीं कर सकते। छात्र वार्ता करना चाहते थे, आलमगीर आलम से वार्ता हुई थी, और एक माने सुशोभित पद, संवैधानिक पद पर रहने वाला आदमी मुंह से मुकर जाता है, उसके बाद भी छात्र शांति आंदोलन कर रहे थे। हम भी उपस्थित थे उस आंदोलन में, शांतिपूर्ण तरीके से हम लोग एक रास्ता चुने तो वहाँ पैदल मार्च कर रहे थे। हमारे हाथ में बस एक तख्ती थी, उसमें साफ लिखा था 60-40 नाय चलतो, नियोजन नीति लागू करो, पहले नीति फिर नियुक्ति। तो कोई तो संवैधानिक शब्द नहीं था। हम लोग तो उस वहां तक कोई भी छात्र किसी भी प्रकार से उग्र नहीं था, ना किसी भी प्रकार से कोई ऐसी एक्टिविटी थी जो अमर्यादित अनैतिक कह सकते हैं। लेकिन अचानक प्रशासन के द्वारा आप फोटो भी देखे होंगे, पहला पत्थर भी अगर उठा है तो प्रशासन से उठा है, रबड़ गोली चली है, आंसू गैस चला है, उसके बावजूद भी छात्रों ने धीरज का परीक्षा दिया। देखिए जब आंसू गैस चला तो हम खुद चश्मा लगाए, गमछी बांधे, फिर बैठ गए। यानी हमने तो सामना किया था आंसू गैस का, हमने रबड़ की गोलियों का सामना किया, बल्कि प्रशासन ने जो पत्थर फेंके थे मिट्टी का उसका भी सामना किया, लेकिन लाठीचार्ज तो प्रशासन ने किया है। उसके बाद भी शांतिपूर्ण था। अगर दहन किया तो पुतला दहन किया गया, हल्का सा यातायात बाधित हुआ, तो उसके लिए आप ऐसा धारा लगाएं जिससे कोई आतंकवादी आंदोलन कर रहा था, आतंकवादी आंदोलन नहीं करते, वे लोग तो हिंसा करते हैं, तो ऐसा धारा लगाए। हमने भी देखा, चाहे तलगड़िया चाहे पंदर चौड़ा का केस हो, ऐसा धारा लगा जैसे कि मानो ये छात्र नहीं, आंदोलनकारी नहीं, ये आतंकवादी है। तो इसलिए मैं प्रशासन को यही संदेश देना चाहूंगा कि ये किसी को दबाने के लिए फर्जी केस को बंद करें। अगर आपको लगता है तो आप पहले छात्रों से वार्ता करें, छात्रों से वार्ता के बाद आप हल निकालें। लेकिन ये जो आप राजनीति हथकंडे अपनाए जा रहे हैं वो कहीं ना कहीं लोकतांत्रिक देश में एक डरी हुई कमजोर सरकार का रूप देख रहे हैं, चाहे केंद्र की सरकार हो राज्य की सरकार हो। ये सत्ता जो कि में बैठे लोग जनता के सवालों से डर रहे हैं, वे अपने अधिकार को जब मांग रहे हैं तो वह दिग्भ्रमित कर रहे हैं, केस में डालकर युवाओं को आंदोलन करने से डैमेज कर रहे हैं। ये गलत बात है और ये ज्यादा दिन तक नहीं चलेगा।
दादा, उसके बाद आपको उठा लिया जाता है पुलिस प्रशासन द्वारा। उठाने के दौरान आपके साथ क्या क्या किए, शुरू से अंत तक बताइए।
देखिए, हम तो काफी पीछे बैठे थे क्योंकि हम रांची में आप स्पष्ट हम बोल दिए थे कि इस आंदोलन का हम समर्थन करने आए हैं, आंदोलन का नेतृत्व करने हम रांची नहीं पहुंचे थे। आप देख सकते हैं हमने पोस्ट भी किया था कि हम इसका हम लोग नैतिक समर्थन करते हैं। हम लोग गए, जो रांची के साथी थे वो अगुवाई कर रहे थे, मीडिया से भी बात कर रहे थे, प्रशासन से भी लोग बात कर रहे थे। हम एक बिल्कुल एक छात्र की तरह एक काला टी शर्ट एक चश्मा चढ़ाकर हम काफी पीछे बैठे थे। video भी आप लोग देखेंगे स्टार्टिंग में हम काफी पीछे बैठे थे, हम सुन रहे थे क्या क्या घटनाक्रम हो रहा है, देख रहे थे। अचानक लाठीचार्ज होता है और लाठीचार्ज इसके लिए हम भरा बुला नहीं कहेंगे उन छात्रों को भी जो पीछे हट गए, क्योंकि स्वाभाविक था लाठीचार्ज होगा तो पीछे हटना, कुछ लोग हट ही जाते हैं और उसके लिए हम उनको फिर भी उनके साथ हमें तो कुछ साथी नहीं, लगभग बहुत ज्यादा की संख्या में लगभग 95% लोग पीछे हट गए लाठीचार्ज से। तब हम देखें कि भाई अगर अब हम पीछे हट जाते हैं तो आंदोलन कहीं ना कहीं आज का आंदोलन मैंने डैमेज हो जाएगा। फिर हम आगे आके खड़ा हो जाते हैं और जो उस समय वहाँ के जो दंडाधिकारी थे जिनके कहने से लाठीचार्ज हो रहा था, उनको हमने एक ही लाइन कहा कि यदि आपको लाठी चलानी है तो हम अब आ चुके हैं, हम पर चलाइए, हमारे साथियों पर मत चलाइए, हम भागेंगे नहीं। आपको पकड़ना भी है तो आप हमें पकड़ लीजिए। हमारा सर पर टोपी तो हम टोपी भी खोल के फेंक देंगे, गंजा सर है, अभी बाल छोटा छोटा है, चोट बहुत जोर से लगेगा, लाठी चलाना है तो सर पे चलाइए, हम पीछे नहीं हटेंगे। उनका ज्यादा आदेश जारी होता है कि नहीं आपको अरेस्ट किया जाता है, आपको गिरफ्त में लिया जाता है। हम बोले आप जो कीजिएगा, हमारी लड़ाई सिस्टम से, तंत्र से, किसी भी प्रशासन के किसी व्यक्ति से हमारी लड़ाई नहीं है। हम उनके साथ चले गए तो थोड़ा सा खींचातानी हुई, हमारे साथी हमको पीछे लाना चाहते थे कि आपको जाने नहीं देंगे, और उस क्रम में थोड़ा सा हुआ, हमारा गंजी कुर्ता फटा, फिर हमें ले जाएगा, थाना में रखा गया। थाना में भी हम प्रशासन में कोऑपरेट किया, क्योंकि जैसे ही एक प्रशासन के एक व्यक्ति ने सोशल मीडिया चलाया, देखा वहाँ लिखा है अनगढ़ा थाना में हमको रखा गया। हम खुद जाके बोले जो दंडाधिकारी महोदय थे कि देखिए ज़्यादा देर आप हमको थाना में नहीं रख सकते हैं क्योंकि सोशल मीडिया में viral हो चुका है। तो वो हमको ही पूछे क्या करना है, हम बोले हमको किसी खुले स्थान में रखिए या फिर ऐसे थाना में रखिए जिसकी जानकारी रांची को भी नहीं है। तो बोला नहीं ऐसा तो कोई थाना ही नहीं है। हम बोले तो बेहतर होगा किसी खुले स्थान पर हम लोग को रखा जाए और भीड़ को नियंत्रण होने दिया जाए, नहीं तो भीड़ आपके थाने तक आ जाएगी। तो फिर यकीन मानिए हम लोगों ने खुद प्रशासन का कोऑपरेट किया कि हमने पहले कहा हमारी लड़ाई तंत्र से, हमारी लड़ाई सिस्टम से, किसी व्यक्ति से नहीं है। फिर हमें डिटेन किया गया, रात तक रखा गया। उस दरमियान हम लगभग 2 DSP, दर्जनों थानेदार और सैकड़ों पुलिस के निगरानी में थे। चारों तरफ से किला बना हुआ था, उस किले के बीच में हम थे, हमारे कुछ साथी थे। और फिर जब रात हुई तो एक बॉन्ड होता है, उसको हस्ताक्षर करने के बाद हमें छोड़ा गया और एक अनुरोध किया गया कि आप आज की रात तो फिर आप रांची दोबारा नहीं आइए, नहीं तो आंदोलन और उग्र हो सकता है। तो फिर हम लोग बोले कि अब रात के बाद तो आंदोलन का सवाल ही नहीं। फिर हम लोग भी वहाँ से घर चले आए। उस दिन का आंदोलन नियंत्रण में आया था, लेकिन हम लोग का आगे की रणनीति तैयार है। हम लोग फिर से इस राज्य के युवाओं के हित के लिए नियोजन नीति को वापस करने के लिए आगे तत्पर रहे।
दादा, मीडिया लोगों को पे भी कुछ लाठीचार्ज किया गया था सुनने में आया।
जी, और सबसे दुखद और पीड़ा का विषय है कि जो महिला पत्रकार थी उन बहनों के साथ भी थोड़ा सी माने ऐसी ओछी हरकतें की गई थी जो एक प्रशासनिक तंत्र में बैठे लोगों को, संवैधानिक पद पर आसीन लोगों को इस प्रकार का दुर्व्यवहार उनके साथ नहीं करना चाहिए था। ये घटना आंखों देखी है उनके साथ जो दुर्व्यवहार हुआ, और हमने मीडिया के बंधुओं के सामने भी कहा था कि प्रशासन के लोग जो महिला पत्रकारों के साथ जो घटना घटित हुई उसके लिए सार्वजनिक रूप से माफी की मांग करें, और जो कि कहीं ना कहीं लोकतांत्रिक देश में महिला पत्रकारों के साथ जो उस दिन कुछ ही पल के लिए हुआ था, जो कि खेद का विषय है, निंदनीय है।